हेलो एवरीवन, नमस्कार, गुड मॉर्निंग अगेन। कैसे हैं सब सभी दोस्तों? चलिए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। आ, कल इस सब्जेक्ट का राजनीतिक सिद्धांत के परिचय वाले इस सीरीज का दोस्तों हमने कल सिलेबस एनालिसिस किया था और उम्मीद करता हूं आप सभी ने उसको जरूर देखा होगा, जिसमें आपको सभी आपने देखा था इसका सिलेबस के अंतर्गत कि इस पूरी सीरीज में हमें कौन-कौन से टॉपिक डिस्कस करना है। ये पूरे विस्तार से मैंने कल वाले सेशन में आप लोगों को बताया था। तो दोस्तों, और मैंने ये भी कहा था कि जैसे कि अगर आपकी कमेंट आती है, आपकी रिक्वायरमेंट बनी रहती है, तो मैं इस सीरीज को कंटिन्यू कर दूंगा। और जैसा कि आप लोगों ने कमेंट करके बताया रिक्वायरमेंट की, तो मैं इस सेशन को कंटिन्यू कर रहा हूं। आज से ही ये सीरीज डेली मॉर्निंग में आठ बजे ही होगी, है ना, कोई टाइम चेंजेस नहीं है इस सीरीज का। आइए शुरू करते हैं और आज शुरू कर रहे हैं कल के सिलेबस के आधार पर ही राजनीतिक सिद्धांत के अर्थ को समझेंगे, इसके उद्देश्य को समझेंगे, सिद्धांत क्या होता है, राजनीतिक सिद्धांत क्या होता है, इनके अर्थ को समझने के साथ ही साथ में राजनीतिक सिद्धांत के विषय वस्तु और कार्य क्षेत्रों पर हम यहां पर प्रकाश डालेंगे अर्थात समझने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों नया सिलेबस है, दिल्ली यूनिवर्सिटी पर आधारित है दोस्तों ये, है ना, और उम्मीद करता हूं कि आप सभी के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा, क्योंकि इससे पहले की सीरीज में हमने राजनीतिक सिद्धांत वाले इस सब्जेक्ट को पूरी तरह एक बार कंप्लीट कर चुके हैं, लेकिन वो मैक्सिमम स्टूडेंट्स की यूनिवर्सिटियों में जो है वो सेकंड सेमेस्टर को कवर कर रहा है और ये वाली जो सीरीज है दोस्तों ये आपके फर्स्ट सेमेस्टर को कवर करेगी। क्लियर है? आइए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन शुरू करते हैं। ज्यादा लेंदी नहीं होगा, छोटे-छोटे पार्ट में ही दोस्तों हम इस पूरे सिलेबस को कवर करेंगे, ठीक है ना। ज्यादा लेंदी नहीं होगा, बहुत जल्दी कवर कर लिया जाएगा आपके एग्जाम से पहले, संभवतः आपके एग्जाम से पहले इसको कवर कर लेंगे। चलिए शुरू करते हैं। न्यू बैच पर आधारित है, न्यू बैच पर आधारित है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी पर बेस्ड है। क्लियर है? जो नए स्टूडेंट हैं वो भी अच्छे से जान ले दोस्तों। इस प्लेटफॉर्म पर आप लोगों के लिए ना बीए के ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्टों को हम पूरे विस्तार से, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस हो, हिस्ट्री हो, समाजशास्त्र हो, अर्थशास्त्र हो, कोई सा भी सब्जेक्ट हो बीए का, हम उसको पूरी तरह कवर यहां पर करवा रहे हैं। इवन हिंदी साहित्य को भी फाउंडेशन सब्जेक्ट के साथ में है, ठीक है। टाइमिंग में एक बार बता दूं आप लोगों को, जो नए स्टूडेंट हैं उनको दोस्तों, मॉर्निंग में सात बजे अभी आपके BA 1st year वालों के लिए इंग्लिश लैंग्वेज का सेशन चल रहा है सात बजे, ठीक है। और आठ बजे जो है अभी आपका ये राजनीतिक सिद्धांत का परिचय वाली सीरीज है, और अभी नौ बजे जस्ट अभी एक घंटे बाद में जो है दोस्तों आपके आइडिया ऑफ भारत पर सेशन होगा, ठीक है। और इवनिंग में सेकेंड ईयर वालों के लिए इस जो है सेशन कंटिन्यू हो रहा है, जहां पर अभी हिंदी साहित्य और समाजशास्त्र का सेशन चल रहा है।
ठीक है। तो आ, कल के सेशन में आप लोगों ने देखा था सिलेबस एनालाइज में कि फर्स्ट यूनिट में हमें क्या क्या पढ़ना है और उसी फर्स्ट यूनिट को अब हम स्टार्ट कर चुके हैं, ठीक है ना। और फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत कंप्लीटली हमें क्या पढ़ना है, राजनीतिक सिद्धांत क्या है, अर्थात कि कंप्लीटली राजनीतिक सिद्धांत के बारे में, अर्थात कि राजनीतिक सिद्धांत के प्रत्येक पक्ष पर हम डिस्कस करेंगे और इसकी प्रासंगिकता पर भी बात करेंगे कि इसकी प्रासंगिकता क्या है, इसकी आवश्यकता कितनी है आज के समय में, वर्तमान में इसकी प्रासंगिकता क्या है। क्लियर है? तो इसके अंतर्गत सबसे पहले हमें राजनीतिक सिद्धांत का उद्देश्य देखना है कि किस उद्देश्य से राजनीतिक सिद्धांत की प्रासंगिकता बनी हुई है या फिर आज की वर्तमान राजनीति में राजनीतिक सिद्धांत की भूमिका क्या है, महत्व क्या है, इसकी क्या विशेषता है, इस पर हमारी चर्चा होगी। सबसे पहले उद्देश्य को, उद्देश्य पर जिसे हम व्याख्या के अंतर्गत पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद हम समझेंगे कि सिद्धांत का अर्थ क्या होता है, क्योंकि राजनीतिक सिद्धांत पर पहुंचने से पहले, राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ समझने से पहले हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि पहले हम सिद्धांत का अर्थ समझे, ठीक है ना। उस सिद्धांत के अर्थ के बाद में राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ देखेंगे, उसके तुरंत बाद में राजनीतिक सिद्धांत की विषय वस्तु एवं कार्य क्षेत्रों पर डिस्कस होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के सेशन में ये चार टॉपिक कवर होने वाले हैं, आपके चार टॉपिक कवर होने वाले हैं, क्लियर है ना। और उसके बाद में कल वाले सेशन में हम बात करेंगे राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति और महत्व पर। तो इस प्रकार से कुल मिलाकर के फर्स्ट यूनिट में चार लेक्चर होंगे आप लोगों के लिए, ठीक है ना। तो चार लेक्चर में, चार लेक्चर में ये फर्स्ट यूनिट पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी, क्लियर है। और हाँ, कुछ स्टूडेंट्स की कमेंट भी थी कि सर इसका लोक प्रशासन वाली सीरीज का भी स्टार्ट करेंगे, तो मेरे प्यारे दोस्तों इसके चार सेशन होने के तुरंत बाद ही जो है ना, इसी में, इसी में जो है आपके आपको लोक प्रशासन वाली सीरीज को भी कंटिन्यू कर लेंगे, तो संभवतः उसका टाइम भी आठ बजे ही रहेगा। एक दिन जो है आपकी लोक प्रशासन की क्लास होगी और एक दिन आपकी राजनीतिक सिद्धांत वाली क्लास होगी। इस प्रकार से ये क्लासेस चलती रहेगी ताकि जल्दी से इसको कवर कर लिया जाए। और जैसे ही ft year के जो अन्य सब्जेक्ट चल रहे हैं उनमें से कोई सा भी एक सब्जेक्ट कंप्लीट होता है, वैसे ही इन दोनों को पर्टिकुलर रूप से चला दिया जाएगा ताकि जल्दी से इनको कवर कर लिया जाए, ठीक है ना। दोस्तों इस सब्जेक्ट के फेवर में और लोक प्रशासन के सब्जेक्ट के फेवर में कितने स्टूडेंट हैं, कितने स्टूडेंट चाहते हैं कि इस सीरीज को और लोक प्रशासन वाली सीरीज को पॉलिटिकल साइंस के अंतर्गत कंटिन्यू रखा जाए, मुझे कमेंट करके जरूर बताते रहिएगा, जिससे कि मुझे ये समझ आता रहे कि कितने बच्चों के लिए ये हेल्पफुल है। ऐसा ना हो कि कम ज्यादा बच्चे इसको फोकस ना कर रहे हो या ज्यादा बच्चों के लिए हेल्पफुल ना हो और मैं क्लासेस आपको देते जाऊं। इसके कारण क्या हो जाएगा दोस्तों, अन्य और भी सब्जेक्ट है जिन्हें अभी कवर करना बहुत आवश्यक है, जैसे कि जियोग्राफी है और इकोनॉमी वाला पार्ट है, उनको भी कवर करना बहुत जरूरी है। तो उनको छोड़ करके फिलहाल मैं अभी आपको ये दे रहा हूं, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताते रहिएगा, ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन शुरू करते हैं।
सेशन में आगे बढ़े उससे पहले जान लेते हैं कि आज के सेशन में हमें पढ़ना क्या क्या है, आज के टॉपिक में हमें पढ़ना क्या क्या है। सबसे पहले उद्देश्य अर्थात की व्याख्या देखेंगे, सिद्धांत का अर्थ, सिद्धांत का राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ और लास्ट में राजनीतिक सिद्धांत की विषय वस्तु अर्थात की उसके कार्य क्षेत्रों पर प्रकाश डालेंगे। अर्थात इन चार बिंदुओं के माध्यम से हमारा आज का टॉपिक होगा कंप्लीट, ठीक है ना। और दोस्तों एक बात पूरी तरह से समझ के भेटिएगा, कोई शॉर्ट टाइम में क्लासेस नहीं होने वाली है, पूरे विस्तार पूर्वक इसको हम एक्सप्लेन करेंगे, समझेंगे। कुछ भी नोट डाउन करने की आपको आवश्यकता नहीं है, कोई नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि नोट्स पर काम मैं कर चुका हूं आप लोगों के लिए। तो जब मैं काम कर चुका हूं तो अपना टाइम आप क्यों बर्बाद कर रहे हो, है ना। आप अपना टाइम बचाइए। जब मैं आप लोगों के लिए दो से तीन घंटे में इस पर टाइम देता हूं, पीपीटी को रेडी करने में, इस प्रकार का एक कंटेंट कर, बनाने में मैं समय देता हूं, और ये कंटेंट आपकी नोट्स के हूबहू बिल्कुल उतना ही है, ना बहुत ज्यादा है और ना बहुत कम है। जितना जितने कंटेंट में आप नोट्स तैयार करते हो ना, उतना ही कंटेंट में आप लोगों के लिए यहाँ पर लेकर आता हूं। तो कुछ नहीं करना है आपको, सेशन को अच्छे से देखिए, पीडीएफ लास्ट में डाउनलोड कीजिए और अपने मोबाइल में संभाल कर रख लीजिए। एग्जाम के टाइम पे रिवीजन कीजिएगा, आपका टॉपिक पूरी तरह से एकदम रिन्यू हो जाएगा, जैसे आज ही आपने सेशन को देखा हुआ हो, ठीक है ना। चलिए तो शुरू करें। उससे पहले मैं इसको ओपन कर देता हूं, एक बार इसको पढ़ लीजिए जब तक तो मैं पानी पी लेता हूं थोड़ा सा। चलिए शुरू करते हैं। ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जिनको पॉलिटिकल साइंस डिफिकल्ट लगता है? आ, हो सकता है यार, देखिए अभी ट्वेल्थ क्लास से आप आए हो फ़र्स्ट ईयर में, और आ, किसी का बैकग्राउंड जो है ना साइंस का हो सकता है, मैथ्स का हो सकता है या कॉमर्स का हो सकता है, तो उनके लिए थोड़ी सी बीए के जो सब्जेक्ट है ना थोड़े डिफिकल्ट हो सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। डिफिकल्ट हम सिर्फ उस सब्जेक्ट को बोलते हैं जिसे हम समय नहीं दे पाते या समय कम देते हैं, तो वो सब्जेक्ट हमारे लिए डिफिकल्ट हो जाता है। लेकिन आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिएगा। देखिए कोई भी जब सब्जेक्ट स्टार्ट होता है, कोई भी विषय है ना, कोई भी विषय को जब आप प्रारंभ करते हो ना, तो शुरू शुरू में वो आपको अजीब जरूर लगता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है। कारण क्या है कि अभी आपने शुरुआत ही की है। जैसे जैसे उस सब्जेक्ट में आप अंदर उतरते चले जाओगे, जैसे जैसे उसकी शब्दावलियां आपको क्लियर क्लियर होती चली जाएगी, जैसे जैसे आप उस सब्जेक्ट से परिचय बढ़ाते चले जाओगे, वैसे वैसे ही वो सब्जेक्ट आपके लिए बहुत आसान होता चला जाएगा। और ये रूल जो है ना आपकी इस राजनीति विज्ञान वाले, इस राजनीतिक सिद्धांत का परिचय वाली सीरीज पर भी लागू होता है ना। तो एक दो सेशन अभी आराम से आप लोग देखिए, सिर्फ समझने का प्रयास करना, सिर्फ समझने का प्रयास करना। और पॉलिटिकल साइंस है, बिल्कुल हिस्ट्री की तरह, कहानी की तरह पढ़ाऊंगा आप लोगों को, जिससे कि पूरा आपके मस्तिष्क में बैठ जाएगा।
कुछ भी रटने की आवश्यकता नहीं है, कुछ भी नहीं रटना है, सिर्फ समझना है आप लोगों को। अगर एक बार आपने समझ लिया ना तो भले ही आप में कॉन्फिडेंस ना आए, लेकिन एग्जाम में जब आंसर राइटिंग करने बैठोगे ना तो सब कुछ अपने आप समझ आएगा और सब कुछ आपके अंदर से यही डेटा अपने आप निकल के बाहर आने लगेगा, ठीक है ना। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, राजनीतिक सिद्धांत जो है एक प्राचीन विषय रहा है। राजनीतिक सिद्धांत एक प्राचीन विषय रहा है। जब राजनीतिक मुद्दे उभरते रहे हैं, जब जब राजनीतिक मुद्दे उभरे हैं, तब तब राजनीतिक सिद्धांत का अध्ययन आवश्यक समझा गया है। अनेक विचारकों ने न केवल अपने अपने समय के राजनीतिक मुद्दों से संबंधित समस्याओं को उठाया, बल्कि उनके समाधान भी बताने का प्रयास किया है। दोस्तों, यहां पर राजनीतिक सिद्धांत की या राजनीतिक सिद्धांत के विषय की चर्चा हो रही है, जिसमें यह कहा जा रहा है कि राजनीतिक सिद्धांत वाला जो विषय रहा है ये आज का कोई आधुनिक विषय ना होकर के बल्कि ये प्राचीन विषय है, विशेष रूप से राजनीतिक क्षेत्रों के लिए, है ना। तो जब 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 राजनीतिक क्षेत्रों के कई विभिन्न प्रकार के मुद्दे उठे हैं, तब तब राजनीतिक सिद्धांत की आवश्यकता लगी है, ताकि उन मुद्दों में समाहित समस्याओं को जो है सुलझाया जा सके। हालांकि राजनीतिक सिद्धांत को लेकर के अलग अलग विचारकों के मत भी अलग अलग रहे हैं, अलग अलग विचारकों में मतभेद भी रहे हैं, लेकिन अधिकतम विचारक जो है इस बात से सहमत है कि राजनीतिक क्षेत्र के साथ ही साथ में इसके अन्य क्षेत्रों में भी, जैसे कि समाज के क्षेत्र में, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, है ना, या विभिन्न प्रकार के क्षेत्रों में भी जब भी कोई समस्याएं आती है तो राजनीतिक स्तर पर उन समस्याओं का समाधान निकालने के लिए राजनीतिक सिद्धांत की अति आवश्यकता पड़ती है, है ना। इसीलिए कहा गया है कि अनेक विचारकों ने न केवल अपने राजनीतिक मुद्दों से संबंधित समस्याओं को उठाया, बल्कि उनके समाधान भी उन्होंने दिए हैं अपने अपने स्तर पर। सभी विचारकों ने, सभी विद्वानों ने अपने अपने स्तर पर, अर्थात कि अपने अपने विचारों से, अपने अपने दर्शन के आधार पर उन्होंने इन राजनीतिक मुद्दों के की समस्याओं के समाधान देने का प्रयास किया है। और इस बात से यह स्पष्ट हो जाता है कि राजनीतिक सिद्धांत जो है राजनीतिक मुद्दों से संबंधित ज्ञान की एक शाखा है। क्या कहा गया है? राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक मुद्दों से संबंधित एक ज्ञान है, ठीक है ना, राजनीतिक मुद्दों से संबंधित एक ज्ञान है। ये अमुक काल से, अमुक काल के राजनीतिक मुद्दों की तलाश करके उन्हें पहचान देता है। इसका कार्य क्या है? ये उस विशेष समय, उस विशेष समय के जो राजनीतिक मुद्दे हैं उन मुद्दों की तलाश करता है और उन मुद्दों की तलाश करके, राजनीतिक मुद्दों की, राजनीतिक मुद्दों की तलाश करके उन मुद्दों को पहचान देता है, पहचान देकर उसका विश्लेषण करता है, विश्लेषण करके और उस विश्लेषण से संबंधित सिद्धांत का निर्माण करता है, सिद्धांत का निर्माण करता है। कौन? राजनीतिक सिद्धांत, राजनीतिक सिद्धांत का विषय।
समझ आया? तो राजनीतिक सिद्धांत का कार्य क्या क्या है? राजनीतिक सिद्धांत जो है उस समय विशेष की राजनीतिक परिस्थितियों से संबंधित जो भी मुद्दे होते हैं, जो समस्याएं होती है, उनको प्रकट करता है, सामने लेकर आता है और उनको, उन समस्याओं को एक नाम देता है, एक पहचान देता है और फिर उन समस्याओं का विश्लेषण किया जाता है। विश्लेषण करने के बाद में उन समस्याओं से संबंधित सिद्धांत का निर्माण करता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत जो है सार्वजनिक जीवन के राजनीतिक प्रबंध का दूसरा नाम है। राजनीतिक सार्वजनिक जीवन के राजनीतिक प्रबंध का दूसरा नाम है क्या? राजनीतिक सिद्धांत। क्लियर हो पा रहा है ना? तो राजनीतिक सिद्धांत, राजनीतिक सिद्धांत विशेष रूप से राजनीतिक क्षेत्र के अंतर्गत किए जा रहे प्रबंध का ही एक दूसरा नाम है। और चूंकि राजनीतिक प्रबंध जो है सार्वजनिक क्षेत्र में किया जाता है, सब लोगों के लिए किया जाता है। ऐसा तो नहीं होता ना कि एक शासन व्यवस्था में एक व्यक्ति विशेष के लिए कोई नियम बनाए जा रहे हो, नहीं ना, संपूर्ण समाज के लिए बनाए जाते हैं। तो जो नियम संपूर्ण समाज के लिए बनकर के आते हैं तो वो कैसे नियम कहलाएंगे? सार्वजनिक नियम कहलाएंगे। इसीलिए तो कहा जा रहा है कि राजनीतिक सिद्धांत जो कार्य करता है ना, वो सार्वजनिक क्षेत्र के राजनीतिक प्रबंध का कार्य करता है, अर्थात कि राजनीतिक क्षेत्र का कार्य करता है। राजनीतिक सिद्धांत सार्वजनिक जीवन के राजनीतिक क्षेत्र में काम करता है, कार्य करता है। इसीलिए इसको सार्वजनिक जीवन के राजनीतिक प्रबंध का, राजनीतिक व्यवस्था का दूसरा नाम बताया गया है। क्लियर है? तो मात्र इतना कंटेंट आपको, ये बस सामान्य सी बात आपको उसकी व्याख्या के अंतर्गत देनी है, इसी के साथ में इसकी व्याख्या कंप्लीट हो जाती है। क्लियर हुआ दोस्तों? यहां तक कोई डाउट है क्या इसमें? बताइए मुझे जल्दी से कमेंट करके बताते चलिएगा। कोई डाउट यहां तक, यहां तक कोई डाउट है क्या? जल्दी से कमेंट कीजिए, बताइए मुझे कोई डाउट यहां तक व्याख्या में तो कोई डाउट नहीं है ना? ओके, चलिए आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं सिद्धांत की। तो देखिए यार, एक व्यवहारिक रूप से समझिए इसको। राजनीतिक सिद्धांत की हम चर्चा कर रहे हैं और राजनीतिक सिद्धांत को हम अच्छे से जानना चाहते हैं। तो राजनीति को सम, राजनीतिक सिद्धांत को समझने से पहले अगर हम सिद्धांत वाले शब्द को समझ ले तो राजनीतिक सिद्धांत को समझना हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा, है ना। और आंसर राइटिंग में भी आपको इसी प्रकार से देना है। और इस पीपीटी की जो नए स्टूडेंट उनको बता दूं मैं, इस पीपीटी की अर्थात कि हमारे इस पीपीटी जो मैं कंटेंट लेकर आता हूं ना, उसकी एक खास विशेषता यह है कि मैं यहां पर उसी प्रकार से या उसी फॉर्मेट में मैं आप लोगों के लिए कंटेंट लेकर आता हूं जिस फॉर्मेट में आपको एग्जाम में आंसर राइटिंग करना चाहिए। जिस तरह से मैं आपको पॉइंट बनाकर दे रहा हूं ना, सेम टू सेम इसी प्रकार से आपको कॉपी में डिजाइन करना। सबसे पहले व्याख्या होगी, उसके बाद अर्थ सिद्धांत का अर्थ होगा, उसके बाद राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ होगा, फिर उसके बाद में चूंकि हमारा मेन मैटर क्या है, राजनीतिक सिद्धांत, तो राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ देने के बाद में एक दो विद्वानों की परिभाषाओं भी दे दीजिए, है ना। और उसके तुरंत बाद में जो भी आपसे क्वेश्चन के अंतर्गत और कुछ अन्य फैक्ट पूछा गया है तो उसका भी अर्थ बता दीजिए वहां पर। इस प्रकार से आपकी आंसर राइटिंग क्लियर हो जाएगी। लास्ट में आप एक निष्कर्ष कर देंगे तो आपका कंटेंट टॉपिक जो है पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए तो सिद्धांत का अर्थ समझते हैं। सिद्धांत का अर्थ कुछ शब्दों में ध्यान से सुनिएगा। देखिए सिद्धांत का मतलब क्या होता है, सिद्धांत को अगर हम व्यवहारिक रूप से समझे, व्यवहारिक रूप से अगर सिद्धांत का एक व्यवहारिक पक्ष समझे तो सिद्धांत का मतलब क्या होता है। सिद्धांत किसी भी क्षेत्र में व्याप्त समस्या का अध्ययन करने के लिए हमें कुछ रूल्स की, कुछ रेगुलेशंस की या कहें कि कुछ नियमों की आवश्यकता होती है, और उन नियमों का समूह ही तो सिद्धांत कहलाता है। सिंपल सी कहानी है। किसी भी समस्या का समाधान निकालने के लिए उसका अध्ययन करना होता है, और किसी भी समस्या के समाधान निकालने के लिए उसका अध्ययन करने के लिए हमें कुछ नियमों की आवश्यकता होती है, और वो जो कुछ नियमों का जो समूह होता है ना, वही समूह ही तो सिद्धांत कहलाता है, सिंपल और सामान्य शब्दों में। तो आइए थोड़ा सा पहले हम इसके शाब्दिक अर्थ को समझ लेते हैं। सिद्धांत जो कि अंग्रेजी के थ्योरी शब्द से बनकर आया है या थ्योरी शब्द का हिंदी रूपांतरण है। सिद्धांत क्या है? अंग्रेजी के थ्योरी वर्ड का हिंदी रूपांतरण है। अच्छा, तो ये अंग्रेजी का थ्योरी कहां से आया था? अंग्रेजी का थ्योरी जो है दोस्तों यूनानी शब्द थ्योरिया से आया, थ्योरियो से, है ना। थ्योरियो, कोई थ्योरियो भी बोलता है, कोई थ्योरिया भी बोलता है, तो यहां पर ज्यादा कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। तो ये यूनानी भाषा के शब्द, यूनानी शब्द थ्योरिया से इसकी उत्पत्ति हुई। किसकी? थ्योरी की, ठीक है ना। और इस थ्योरिया का अर्थ होता है मन की अवस्था, मनन की अवस्था मतलब कि विचार करने की स्थिति, विचार करने के स्तर, चिंतन करने की स्थिति, कि व्यक्ति कितना उस पर चिंतन करता है, विश्लेषण करता है, है ना। तो विश्लेषण करने की जो पद्धति होती है ना, वही थ्योरिया का अर्थ होता है, ठीक है ना। तो जब हम किसी भी तथ्य को समझने के लिए उस तथ्य का विश्लेषण करते हैं, किसी भी बात को समझने के लिए, किसी समस्या को समझने के लिए, चाहे कोई सा भी तथ्य हो, किसी भी क्षेत्र का हो, उस तथ्य को समझने के लिए जब हम उसका विश्लेषण करते हैं तो उसे थ्योरियो अर्थात कि सिद्धांत कहा जाता है।
जैसा कि मैंने सामान्य अर्थ बताया था आपको, क्या कहा कि सिद्धांत जो है किसी भी समस्या का समाधान निकालने के लिए जब उसका अध्ययन किया जाता है, उसका विश्लेषण किया जाता है, तो उस विश्लेषण के लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन अर्थात कि कुछ नियमों की आवश्यकता होती है और उन नियमों का जो बंडल होता है, जो समूह होता है, है ना, बंडल ऑफ द रूल्स जो होता है ना, वही आपका थ्योरियो कहलाता है या सिद्धांत कहलाता है। तो यहां पर वही बात कही गई कि जब हम किसी भी तथ्य को समझने के लिए उस तथ्य का विश्लेषण करते हैं तो उसे सिद्धांत कहते हैं या थ्योरियो कहते हैं। क्लियर है? तो थ्योरियो शब्द का देखिए, थ्योरियो का जो शब्द का ना दो प्रकार से अर्थ निकाला गया है, एक संकुचित अर्थ और एक व्यापक अर्थ। व्यापक अर्थ की अगर बात करें तो किसी विचारक के समस्त विचार, मैं दोनों अर्थ आपको यहां पर बताऊंगा, सिद्धांत के दोनों अर्थ बताऊंगा आप लोगों को, है ना, ध्यान दीजिएगा। थ्योरियो के, थ्योरियो शब्द का व्यापक अर्थ है किसी विचारक मतलब किसी विद्वान के समस्त विचार या किसी विषय का समग्र प्रतिपादन, किसी विषय का समग्र प्रतिपादन जिसमें तथ्यों का वर्णन भी दिया गया हो, उस तथ्यों की व्याख्या भी दी गई हो, उन तथ्यों के इतिहास की धारणा भी दी गई हो, उनके नियम भी दिए गए हो, या इन सभी पक्षों से संबंधित सुझाव दिए गए हो। तो जिसमें इन सभी पक्षों अर्थात की तथ्य संबंधित वर्णन हो, व्याख्या हो उसकी, उसका इतिहास हो, नियम हो, ऐसे ऐसे जिसका प्रतिपादन किया जाता हो, जिसका प्रतिपादन किया जाता हो, जिस विषय में उसका प्रतिपादन किया जाता हो, उसे ही जो है दोस्तों हम यहाँ पर थ्योरियो कहेंगे या थ्योरियो का व्यापक अर्थ कहेंगे। तो सिंपल शब्दों में समझिए कि सिद्धांत का को का व्यापक अर्थ, सिद्धांत का व्यापक अर्थ किसी विद्वान के समस्त विचार आते हैं, समस्त विचार आते हैं, या किसी विषय का समग्र प्रतिपादन आता है, समग्र अध्ययन आता है, किसी विषय का समग्र अध्ययन। और उस समग्र अध्ययन में या उस समग्र प्रतिपादन में उन तथ्यों का जिसका हमें अध्ययन करना है, जिसके लिए सिद्धांत की आवश्यकता है, उन तथ्यों का वर्णन भी आ जाएगा, उन तथ्यों का जो है व्याख्या भी आ जाएगी, उनके इतिहास की अवधारणा भी आ जाएगी और उन नियमों नियम भी आ जाएंगे। जैसा मैंने आपको बताया था ना कि सिद्धांत क्या है, एक नियमों का एक बंडल है, एक समूह है, ठीक है ना। और उन नियमों में सभी उसके वर्णन भी होगा तथ्यों का, उसकी व्याख्या भी होगी, विश्लेषण होगा, इतिहास की अवधारणाएं होंगी, सभी पक्ष उसके शामिल होंगे। एक बार फिर से व्यापक अर्थ के अंतर्गत जिस विषय क्षेत्र का हमें अध्ययन करना है उस क्षेत्र के प्रत्येक पक्ष का वर्णन उसके अंतर्गत किया जाता है। क्लियर हुआ दोस्तों? जब हम संकुचित या संकीर्ण अर्थ की बात करते हैं थ्योरी की अर्थात की सिद्धांत की, तो उसके अंतर्गत उसकी एक परिभाषा सबसे ज्यादा प्रचलित है, वो परिभाषा दी है ब्रेस्ट साहब ने। किसने? ब्रेस्ट ने, है ना। तो ब्रेस्ट की परिभाषा सबसे ज्यादा प्रचलित है इस क्षेत्र में, अर्थात की संकीर्ण संकीर्ण अर्थ की परिभाषा वाले क्षेत्र में।
क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा कि सिद्धांत का संकीर्ण अर्थ किसी विचार का मूल रूप से व्याख्या है, मूल रूप से व्याख्या है, अर्थात कि किसी विचार की व्याख्या मात्र ही क्या है, सिद्धांत है। आपके सामने कोई समस्या है, कोई तथ्य है, उस तथ्य की बस व्याख्या कर दीजिए, यही सिद्धांत है। तो अब यहां ये बात समझिएगा, दो प्रकार की, दो प्रकार के अर्थ की बात कर रहे हैं हम, संकीर्ण अर्थ की और एक व्यापक अर्थ की। संकीर्ण अर्थ में ब्रेस्ट ने क्या कहा, संकीर्ण अर्थ में उन्होंने स्पष्ट कहा कि किसी तथ्य की व्याख्या मात्र ही सिद्धांत है, जबकि व्यापक अर्थ में क्या कहा गया कि किसी भी विद्वान के समस्त विचार ही सिद्धांत है, समस्त विचार या किसी, किसी भी विषय का समग्र अध्ययन ही क्या है, सिद्धांत है, समग्र अध्ययन। अब समग्र अध्ययन में प्रत्येक क्षेत्र आ जाएगा उस विषय का, जैसे उसका वर्णन, उसकी व्याख्या, उसका इतिहास, उसके नियम, है ना, सब कुछ आ जाएगा उसके अंदर। क्लियर हो पा रहा ना? चलिए, अतः संकीर्ण अर्थ में सिद्धांत का अर्थ किसी विचार की व्याख्या मात्र है, किसी विचार की व्याख्या मात्र है, जबकि व्यापक अर्थ में इसका अर्थ एक विचारक का, एक विद्वान का समस्त चिंतन आ जाता है। समस्त चिंतन, वो उस क्षेत्र में जितना भी चिंतन करेगा वो सब सिद्धांत के अंतर्गत आ जाएगा। ये व्यापक अर्थ है। क्लियर हो पा रहा है ना? कहीं डाउट तो नहीं जा रहा है? चलिए आगे बढ़ते हैं। संकीर्ण अर्थ में विद्वान सिद्धांत व्याख्या के ऊपर नहीं उठता। ध्यान दीजिएगा, इसमें पूरा आपको एकदम सटीक रूप से समझ आने वाला है। देखिए, संकीर्ण अर्थ की अगर बात करें तो सिद्धांत या व्याख्या से ऊपर नहीं उठता, लेकिन जब हम व्यापक अर्थ की बात करते हैं तो सिद्धांत में व्याख्या के साथ साथ में उसका विश्लेषण भी शामिल हो जाता है, उसकी समीक्षा भी और आलोचना भी उसी में शामिल हो जाती है। किसमें? उसके अर्थ में। क्लियर है ना? तो ये था इसका अर्थ। अब बात करेंगे, सिद्धांत का अर्थ हो गया, सिद्धांत का अर्थ हो गया। मैंने यहां पर सिद्धांत का शाब्दिक अर्थ भी बताया, थ्योरियो कौन सा, यूनानी शब्द, और इस थ्योरियो का जो अर्थ है ना, दो प्रकार से निकाला गया है, संकीर्ण और व्यापक अर्थ के रूप में। संकीर्ण भी मैंने आपको बताया, व्याख्या मात्र संकीर्ण अर्थ है इसका, और किसी विद्वान के सभी विचार जो उस पर विश्लेषण कर रहा है, उस तथ्य विशेष पर, उस विषय विशेष पर जो विश्लेषण करता है, उसके समस्त विचार क्या आ जाएंगे, व्यापक अर्थ आ जाएगा। बस इतना सा। इसके बाद अब हम बात करते हैं राजनीतिक सिद्धांत की। तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, राजनीतिक सिद्धांत जो है ना, इस राजनीतिक, देखिए सिद्धांत क्या कर रहा था, सिद्धांत क्या कर रहा था, प्रत्येक पक्ष का, प्रत्येक विषय का अध्ययन कर रहा था। जब हम राजनीतिक सिद्धांत की बात करेंगे तो ये राजनीतिक क्षेत्र का ही अध्ययन करेगा, और जो राजनीतिक क्षेत्र का विश्लेषण करता हो उसको हम राजनीतिक सिद्धांत कह देंगे। या राजनीतिक मुद्दों से संबंधित कोई समस्या है तो समस्या का विश्लेषण करके उसका समाधान निकालने की जो प्रक्रिया होगी वही राजनीतिक सिद्धांत कहलाएगी।
समझ पा रहे ना? आइए तो इस शब्दावली को भी पढ़ करके इसको भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए यहां पर दोनों प्रकार से मैं मर्ज करते हुए चल रहा हूं, एक तो व्यवहारिक अर्थ में आपको समझाते हुए चल रहा हूं और साथ ही साथ में जो तथ्य यहां पर उल्लेखित है, जो लिखे गए हैं, उन तथ्यों का अर्थ भी बताते चल रहा हूं। और यहां पर इनके अर्थ समझाने के पीछे मेरा एक सटीक उद्देश्य है जो आपको दर्शित नहीं होगा, दिखाई नहीं देगा। और वो उद्देश्य ये है कि आज मैं आपको समझा रहा हूं, कल से जब आप रिविजन लगाएंगे ना तो इसके एक एक शब्द आपको बारीकी से बहुत अच्छे से समझ आ जाएंगे। यहां पर ज्यादा आपको दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, है ना। कोई भी इसमें से पूरी स्लाइड में एक भी शब्द ऐसा नहीं रहेगा जिससे आपका परिचय ना हो। तो मैं इन सभी जो अनजान शब्द है ना, इनसे आपका परिचय बना रहा हूं ताकि आप एक दूसरे को जानने लगे, पहचानने लगे, है ना। तो आप लोगों को ये कंटेंट जो है ना, ये डिफिकल्ट ना लगे, आसान लगने लगे। क्योंकि हो सकता है आज आप लेक्चर ले रहे हैं, दो महीने बाद आप एग्जाम देने जाएंगे, तो क्या दो महीने बाद फिर से आप मेरे इस लेक्चर को ढूंढते फिरेंगे? नहीं दोस्तों, ढूंढने की आवश्यकता नहीं। मैं और यूट्यूबर की तरह यह नहीं बोलता हूं कि जब जरूरत पड़े तो फिर बार बार सेशन को देखिए, बार बार देखने की आवश्यकता नहीं। बस अपने जीवन में एक बार देख लीजिए, जिस टॉपिक को भी पढ़ रहे हो ना, एक बार देख लीजिए और जो प्रोसेस मैं आपको बताता हूं उस प्रोसेस को फॉलो कर लीजिए, जीवन में कभी इस टॉपिक को नहीं भूलोगे। और प्रोसेस क्या है दोस्तों, मैं बार बार रिपीट करता हूं, आज फिर से कर रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं। लेक्चर आपने देखा है ना, लेक्चर देखने के तुरंत बाद में डिस्क्रिप्शन में जाकर के ये नोट्स जो है इसका पीडीएफ डाउनलोड करना, उसका रिवीजन लगाना हैंड टू हैंड। उसके बाद में आज के ही दिन में जब भी आपको टाइम मिले 24 घंटे के अंदर अंदर इसी टॉपिक को अपनी पुस्तक में खोलना और पूरे विस्तार से शुरू से लेकर एंड तक एक बार पढ़ लेना, बस कुछ भी नहीं करना। उसके बाद में कुछ भी नहीं करना। अब बस, अब जब आपका एग्जाम होगा, जब इसका पेपर होगा, एक दिन पहले ये सारे पीडीएफ एक साथ इकट्ठे करके और उन सबका रिवीजन लगा लीजिएगा। दिन भर में सारे पीडीएफ का रिवीजन हो जाएगा। उसके बाद अगर पेपर में अगर कोई समस्या आ जाए तो दोस्तों उसके लिए मैं बैठा हुआ हूं, कोई समस्या नहीं आएगी। बस ये प्रोसेस फॉलो कीजिए आप, आप जो है ना जीत पक्की है आप लोगों की। चलिए अब बात करते हैं राजनीतिक सिद्धांत के अर्थ की। क्या मतलब इसका? तो राजनीतिक सिद्धांत राजनीति से संबंधित एक सिद्धांत है, सामान्य सी बात है ये, जिसका संबंध राजनीति के विज्ञान व उसके दर्शन से है। तो राजनीतिक सिद्धांत की जब हम बात करें तो ये राजनीति से संबंधित एक ज्ञान का सिद्धांत है और इसका संबंध राजनीति के विज्ञान और उसके दर्शन से संबंधित होता है। स्वयं राजनीति शब्द ही अपने आप में व्यापक है, राजनीति शब्द ही अपने आप में व्यापक है। इस राजनीति शब्द में ही राजनीतिक संस्थाओं की संरचना, राजनीतिक संस्थाओं की संरचना, उनकी कार्यप्रणाली, उनके लक्ष्य और कानून बनाने की शक्ति आदि सभी इसी के अंतर्गत ही समाहित होती है, सम्मिलित होती है।
किसमें? राजनीति में। इसलिए कहा गया है कि राजनीति शब्द का अर्थ जो है ना अपने आप में बहुत व्यापक है, राजनीति मात्र का तो सिद्धांत तो एक अलग धारणा है, तो राजनीति शब्द जो है अपने आप में व्यापक है। क्यों? क्योंकि इसके अंतर्गत ही जो राजनीतिक जितनी भी संस्थाएं होती है, राजनीतिक जितनी भी संस्थाएं होती है, उन सभी संस्थाओं की रचना की बात इसमें आती है, उनकी कार्य प्रणाली, उस कार्य कैसे करती है वो संस्थाएं, उनकी बात आती है, उनका लक्ष्य क्या होता है, कानून बनाने की शक्ति क्या होती है, उस कानून को मनवाने की शक्ति क्या होती है, ये सारी बातें जो है राजनीति में ही सम्मिलित होती है, है ना। तो राजनीति जो है आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक आदि क्षेत्र इसमें सम्मिलित होते हैं। किसमें? राजनीति में। राजनीतिक सिद्धांत राजनीति के सभी पहलुओं के अध्ययन, विश्लेषण, समीक्षा तथा व्यवहार का विषय है। ध्यान दीजिएगा, राजनीतिक राजनीतिक सिद्धांत क्या है, इसीलिए कहा गया है राजनीति चूंकि एक व्यापक विषय है, इसमें राजनीति संबंधी सभी क्षेत्र शामिल होते हैं, इसी कारण से राजनीतिक सिद्धांत राजनीति के सभी पहलुओं के अध्ययन, उसके विश्लेषण, उनकी समीक्षा और उनके व्यवहार का विषय है। कौन? राजनीतिक सिद्धांत। आसान शब्दों में समझिए, राजनीतिक सिद्धांत राजनीति के सभी पहलुओं अर्थात कि राजनीति के प्रत्येक क्षेत्र के प्रत्येक क्षेत्र का अध्ययन करता है, उसका विश्लेषण करता है, उसकी समीक्षा करता है और अंतिम रूप से उसके व्यवहार का अध्ययन करने के बाद में जो है एक निष्कर्ष देता है निकाल करके, ठीक है ना। इसी को हम राजनीतिक सिद्धांत कहते हैं। अतः राजनीतिक सिद्धांत का उद्देश्य राजनीति शब्द का विश्लेषण, स्पष्टीकरण है, विश्लेषण और स्पष्टीकरण है तथा उससे संबंधित सभी अवधारणाओं की आलोचनात्मक समीक्षा, सत्यापन तथा औचित्य सम्मिलित है, जो राजनीतिक तर्क वितर्क का अंश होते हैं। क्लियर दोस्तों? राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ, अब जैसे सिद्धांत का अर्थ आप लोगों ने समझाना, अब सामान्य शब्दों में इसका अर्थ समझ लीजिए। राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ सिर्फ इतना सा है कि एक ऐसा सिद्धांत जो राजनीति के प्रत्येक पहलू पर चर्चा करता हो, उसकी समीक्षा करता हो, उसका विश्लेषण करता हो और एक ऐसा निष्कर्ष निकाल करके हाथ में रख दे, सामने दे दे, जिसके माध्यम से राजनीतिक क्षेत्र की जो समस्या है उसका समाधान हो जाए। कुल मिलाकर के राजनीति के प्रत्येक पक्ष का या प्रत्येक पहलू का अध्ययन जिस विषय के अंतर्गत किया जाता हो उसे ही हम राजनीतिक सिद्धांत कहेंगे। क्लियर? चलिए तो अब कुछ दोस्तों परिभाषाएं भी देख लेते हैं दो विद्वानों के द्वारा। दो विद्वानों की परिभाषा मात्र देखेंगे, वो भी हम अपने एग्जाम के दृष्टिकोण से। चूंकि परिभाषा देखिए, अब तक आप राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ तो समझ चुके हैं, लेकिन जो ये परिभाषा है ना, ये परिभाषा आपको इसके अर्थ को समझने में और ज्यादा मदद करेगी। साथ ही साथ में एग्जाम में आपसे पूछा जाता है परिभाषित कीजिए या परिभाषित करते हुए राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ बताइए।
परिभाषित करते हुए, तो वहां पर आप अपनी परिभाषा इंक्लूड नहीं कर सकते। वहां पर आपको किसी विद्वान के द्वारा दी गई परिभाषा ही लिखनी होगी। और इसी दृष्टिकोण से दोस्तों मैं आपके लिए ये दो विद्वानों की परिभाषा लेकर के आया हूं जो एकदम आसान भी है और समझने में ज्यादा हेल्पफुल भी होगी। आइए मैं रीडिंग करके आपको समझा देता हूं। देखिए, एक परिभाषा है सेबाइन साहब के अनुसार, सेबाइन के अनुसार, और एक परिभाषा है एंड्रोकर के अनुसार। सेबाइन का कहना है व्यापक तौर पर राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ उन सब बातों को, उन सब बातों जो कि राजनीति से संबंधित अथवा अथवा प्रासंगिक है, संकीर्ण दृष्टि से उसका अर्थ राजनीतिक समस्याओं के विधिवत जांच से है। क्या कह दिया गया है कि व्यापक तौर पर राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ उन सब बातों को, उन सब बातों जो कि, उन सब बातों से जो कि राजनीति से संबंधित और प्रासंगिक है। इन्होंने संकीर्ण और व्यापक दोनों अर्थ पर बात की है राजनीतिक सिद्धांत की। व्यापक तौर पर उन्होंने कहा है, क्या कहा उन्होंने कि राजनीति से संबंधित सभी पहलुओं का, है ना, तो राजनीति से संबंधित सभी पहलुओं का अध्ययन और उन पहलुओं की प्रासंगिकता पर चर्चा, उन सभी पहलुओं पर उन से पहलुओं की प्रासंगिकता पर चर्चा, यही क्या है, इसका व्यापक अर्थ हो जाता है राजनीतिक सिद्धांत का। वहीं अगर संकीर्ण दृष्टि से देखें, देखिए संकीर्ण दृष्टि से इसका अर्थ राजनीतिक समस्याओं की विधिवत जांच है। संकीर्ण दृष्टिकोण से राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ क्या है, राजनीतिक समस्याओं की विधिवत जांच, मतलब एक प्रॉपर तरीके से एक जांच मात्र है, आपने जांच कर ली, दैट्स ऑल, यही राजनीतिक सिद्धांत है। तो दोनों अर्थ सेबाइन साहब ने राजनीतिक सिद्धांत का व्यापक और संकीर्ण दोनों अर्थ को अपनी परिभाषा के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है। ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है दोस्तों यहां तक में, कोई दिक्कत तो नहीं है ना, समझ आ रहा है क्लियरली? देखिए पूरा फोकस अगर रहेगा क्लास पर तो कुछ भी समस्या नहीं आएगी, एक एक बिंदु आपको यहां अच्छे से समझ आने वाला है। चलिए नेक्स्ट परिभाषा है एंड्रोकर के अनुसार। एंड्रोकर साहब का क्या कहना है, राजनीतिक सिद्धांत अच्छे राज्य और अच्छे समाज से संबंधित नियमों की पक्षपात रहित तलाश एक और करता है। कहने का अर्थ है कि राजनीतिक सिद्धांत जो है एक अच्छे राज्य और अच्छे समाज से संबंधित नियमों की तलाश करता है, नियमों की तलाश करता है, पक्षपात रहित, है ना, निष्पक्षता के साथ में। और दूसरी ओर देखा जाए तो राजनीतिक और सामाजिक वास्तविकता से संबंधित ज्ञान की खोज भी करता है। तो राजनीतिक सिद्धांत सिर्फ राजनीतिक क्षेत्र से संबंधित अध्ययन ही नहीं करता, बल्कि राजनीति समाज को प्रभावित करती है, इसलिए वो समाज के पहलुओं पर भी अध्ययन करता है। यह कहना है एंड्रोकर के, एंड्रोकर साहब के अनुसार।
क्लियर दोस्तों? दोनों परिभाषाओं में कोई डाउट बचा है क्या? नहीं ना? आगे बढ़े फिर। चलिए अब आता है हमारा अंतिम पड़ाव, और अंतिम पड़ाव में हम बात करेंगे विषय वस्तु एवं कार्य क्षेत्रों पर। विषय वस्तु एवं कार्य क्षेत्र के अंतर्गत दोस्तों हमें यह देखना है कि राजनीतिक सिद्धांत, राजनीतिक सिद्धांत जो है ना, इसका अध्ययन किस किस विषय को लेकर के किया जाता है, या कहें कि इसका अध्ययन किस किस क्षेत्र में किया जाता है और क्यों आवश्यक है। तो प्रासंगिकता की चर्चा भी इसी में हो जाएगी, इसके कार्य क्षेत्र की चर्चा भी इसी में हो जाएगी और इसकी विषय वस्तु की चर्चा भी इसी के अंतर्गत हो जाएगी। क्लियर है? तो राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक संस्थाओं के गठन, ध्यान से सुनते चलिएगा, अपने आप समझ आ। देखिए सिंपल शब्दों में है, कोई डिफिकल्ट नहीं है, बिल्कुल भी डिफिकल्टीज नहीं है। आप देखिए राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक संस्थाओं के, राजनीतिक सिद्धांत जो है ये राजनीतिक संस्थाओं के, राजनीतिक संस्था कौन कौन सी होती है दोस्तों? अरे भैया राज्य सरकार है, है ना, विभिन्न स्तरों की सरकार है, राज्य के सरकार के अंतर्गत जो अन्य संगठन होते हैं, जो संस्थाएं होती है, है ना, तो अलग अलग जो विभाग होते हैं वो सब क्या है, राजनीतिक संस्थाएं तो है, ठीक है ना। तो विभिन्न प्रकार विभिन्न स्तरों वाली सरकारें, तो राजनीतिक संस्थाओं का गठन करना, उनके स्वरूप, उनकी प्रकृति, उनकी कार्य पद्धति, उनके लक्ष्यों, अच्छा एक एक वर्ड में समझाता हूं। देखिए राजनीतिक संस्थाएं, राजनीतिक संस्थाओं का गठन, गठन मतलब कि वो राजनीतिक संस्थाएं कैसे बनेगी, और उनका स्वरूप अर्थात कि वो राजनीतिक संस्थाएं किस रूप से बनेगी, किस प्रकार की होगी, प्रकार भी अलग अलग होते हैं, तो किस प्रकार की वो, किस प्रकार की वो संस्था होगी, उसका स्वरूप निर्धारित करने का कार्य भी राजनीतिक सिद्धांत ही करता है। वहीं पर कैसी प्रकृति होगी उस संस्था की, राजनीतिक संस्था की प्रकृति कैसी होगी, है ना। जैसे कि अगर एग्जाम्पल लें तो अगर हम किसी सरकार का गठन कर रहे हैं तो वो सरकार कैसी होगी, लोकतांत्रिक होगी, प्रजातांत्रिक होगी, या फिर वो राजतंत्रात्मक होगी, समाजवादी होगी, या अन्य कोई और प्रणाली की होगी, तो उसकी प्रकृति बताई गई है, है ना। वहीं पर कार्य कैसे करेगी वो संस्थाएं, उन संस्थाओं के कार्य करने के लक्ष्य क्या होंगे, उसके उद्देश्य क्या होंगे, तो ये सारा ज्ञान जो है ना जिस विषय में होता है वो राजनीतिक सिद्धांत ही होता है। मतलब और सिंपल शब्दों में समझिए, राजनीतिक सिद्धांत जो है राजनीतिक संस्थाओं के प्रत्येक पहलू से संबंधित ज्ञान हमें प्रदान करता है। क्लियर हुआ क्या? राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक संस्थाओं के प्रत्येक पहलू का ज्ञान हमें प्रदान करता है, ठीक है ना। तो राजनीतिक सिद्धांत का कार्य क्षेत्र, राजनीतिक सिद्धांत का कार्य क्षेत्र राजनीतिक पहल से उठकर सामाजिक पहलुओं को छूता है। ध्यान दीजिएगा, मैंने जस्ट अभी पहले, थोड़ी देर पहले बोला था कि राजनीतिक सिद्धांत अब सिर्फ राजनीति के क्षेत्र में ही कार्य नहीं कर रहा है, बल्कि अब वो धीरे धीरे अपनी पहुंच सामाजिक क्षेत्र तक भी बना रहा है। इसका कारण ये है कि राजनीति के कारण ही समाज जो है प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होती है। इसलिए राजनीतिक सिद्धांत का एक आवश्यक कार्य या उसका कार्य क्षेत्र यह भी बन जाता है कि वो सामाजिक क्षेत्रों का भी अध्ययन करे, जैसे वो राजनीतिक क्षेत्रों का कर रहा है। अतः स्पष्ट है कि राजनीतिक सिद्धांत किसी भी राजनीतिक तथ्य को उसके संदर्भ में समझने के लिए, मतलब राजनीतिक जो तथ्य है उसको समझने के लिए या उसको समझ समझने का अपने अपने अनुसार उसका प्रयास करता है। और ये संदर्भ जो होता है ना, वो अपने रूप में आर्थिक, सामाजिक, नैतिक, सांस्कृतिक, पर्यावरणीय, भू राजनीतिक भी हो सकता है। मतलब कि वो तथ्य जो राजनीतिक तथ्य की जिस हम, की हम बात कर रहे हैं ना, वो, वो राजनीतिक तथ्य जो है किसी भी क्षेत्र के संबंध में हो सकता है। हो सकता है वो आर्थिक क्षेत्र से संबंधित हो, वो राजनीतिक तथ्य, या वो राजनीतिक तथ्य सामाजिक क्षेत्र से संबंधित हो, नैतिकता की बात करता हो, संस्कृत सांस्कृतिक बात करता हो, या पर्यावरण के संबंध में हो, या भू राजनीतिक हो, किसी भी क्षेत्र का होगा, उसको समझने का प्रमुख जो उद्देश्य होता है, जो कार्य होता है, वो राजनीतिक सिद्धांत के द्वारा ही किया जाता है। राजनीतिक सिद्धांत में कुछ क्षेत्रों का अध्ययन, राजनीतिक सिद्धांत में कुछ क्षेत्रों का अध्ययन जो है ना, आज बिल्कुल स्वाभाविक हो गया है, एकदम व्यवहारिक हो गया है। तो उन्हीं व्यवहारिक क्षेत्रों के अध्ययन पर ही हम यहाँ चर्चा करने वाले हैं कुछ बिंदुओं के माध्यम से। कौन कौन से बिंदु होंगे? तो पहला बिंदु है दोस्तों राज्य का अध्ययन। अब राज्य क्या है? यही तो राजनीतिक संस्था है। राज्य क्या है? राजनीतिक संस्था है। सरकार क्या है? राजनीतिक संस्था है। समझ पा रहे ना? तो राज्य का अध्ययन, देखिए राजनीतिक सिद्धांत, राजनीतिक सिद्धांत क्या करता है? राज्य का अध्ययन करता है। और राज्य का अध्ययन सिर्फ राजनीतिक सिद्धांत ही कर सकता है, इसीलिए इसका एक विषय है। राज्य का अध्ययन राजनीतिक सिद्धांत का एक विषय है और उसका कार्य क्षेत्र भी है ना। तो उसके देखिए राज्य के अध्ययन, राज्य का अध्ययन करता है कौन? राजनीतिक सिद्धांत। और राज्य के अध्ययन के अंतर्गत राज्य के अतीत की बात, राज्य के वर्तमान और राज्य के भविष्य का अध्ययन। राज्य का अध्ययन करते वक्त राज्य के अतीत, वर्तमान और भविष्य तीनों पहलुओं पर इसका अध्ययन करता है। इसके अलावा उसके स्वरूप अर्थात राज्य के स्वरूप, राज्य के लक्ष्य और उसकी कार्य पद्धति का भी ये अच्छी तरह से अध्ययन करता है। अर्थात कहने का अर्थ यह है कि राज्य संबंधी कोई सा भी तथ्य या कोई सा भी पहलू राजनीतिक सिद्धांत से बच नहीं सकता, बल्कि उसके इर्द गिर्द ही घूमता है। राज्य का कंप्लीट अध्ययन करता है, प्रत्येक पहलू का अध्ययन करता है। क्लियर? चलिए अगला बिंदु है सरकार का अध्ययन, है ना। सरकार का अध्ययन, सरकार का अध्ययन भी राजनीतिक सिद्धांत का एक प्रमुख विषय क्षेत्र रहा है या कार्य क्षेत्र रहा है। वो सरकार का अध्ययन करते वक्त वह सरकार के विभिन्न अंगों का अध्ययन करता है। सरकार के कितने अंग है, कितने प्रकार की सरकार है, उन सबका अध्ययन करता है और उन अंगों में पारस्परिक संबंधों का अध्ययन भी करता है और उनकी प्रवृत्ति को भी बताता है, स्वरूप को स्पष्ट करता है।
क्लियर है? इसके अलावा राजनीतिक गतिविधियों का अध्ययन, राजनीतिक गतिविधियों का अध्ययन, तो किसी भी राष्ट्र की राजनीति में किस प्रकार के कार्य हो रहे हैं, किस प्रकार की गतिविधियां हो रही है, उन गतिविधियों का अध्ययन करना और उन अध्ययन उन गतिविधियों का विश्लेषण करना और विश्लेषण करने के बाद में उन गतिविधियों की समीक्षा देना भी जो है राजनीतिक सिद्धांत का ही कार्य है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है राजनीतिक संस्थाओं की ओर से सत्ता, राजनीतिक संस्थाओं की ओर से सत्ता, वैधानिकता, शक्ति, इन सब का अध्ययन और समाज की ओर से, समाज की ओर से अधिकारों, स्वतंत्रताओं, समानता, समाजीकरण, राजनीतिकरण, राजनीतिक संस्कृति, भिन्न प्रकार के शासन यंत्रों का अध्ययन। तो यहां पर राजनीतिक सिद्धांत जो है राजनीतिक संस्थाओं का अध्ययन, राजनीतिक संस्थाओं के पक्षों का भी अध्ययन करता है, वही समाज के विभिन्न पक्षों का भी अध्ययन करता है। सामान्य शब्दों में राजनीतिक संस्थाओं का अध्ययन मतलब राजनीतिक संस्थाओं की सत्ता के बारे में अध्ययन करना, उसकी वैधानिकता के बारे में अध्ययन करना, है ना, कि जो राजनीतिक संस्था किस प्रकार से कार्य कर रही है, क्या क्या वैधानिकता इसको प्राप्त है इस कार्य को करने की, क्या जो कार्य वो राजनीतिक संस्था कर रही है क्या उसका अधिकार उसके पास है करने का, कहीं वो अपने क्षेत्र से बाहर निकल के तो कार्य नहीं कर रही है, है ना, क्या उसकी शक्ति के बारे में बात करना। तो ये तो राजनीतिक संस्थाओं का अध्ययन तो करता ही है, साथ ही साथ में समाज का अध्ययन भी करता ही है। वो समाज के हित के लिए समाज के अधिकारों का अध्ययन करना, समाज की स्वतंत्रता का अध्ययन करना, उसके बीच में समानता का अध्ययन करना, समाजीकरण का, राजनीतिकरण का, राजनीतिक संस्कृति का, या अलग अलग प्रकार की शासन व्यवस्थाओं का अध्ययन करने का कार्य भी किसका है, जो है राजनीतिक सिद्धांत का ही है। नेक्स्ट है राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक गतिविधियों को स्थानीय, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय पृष्ठभूमि में अध्ययन करता है। तो जो भी राज, राजनीतिक गतिविधियां होती है किसी भी राष्ट्र में, जो भी राजनीतिक गतिविधियां होती है उन गतिविधियों का अध्ययन जो है ना स्थानीय स्तर पर भी करता है राजनीतिक सिद्धांत, वहीं राष्ट्रीय स्तर पर भी करता है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी करता है। अर्थात कि प्रत्येक पहलू का, प्रत्येक पक्ष का, प्रत्येक स्तर पर अध्ययन किया जाता है राजनीतिक सिद्धांत के द्वारा। कौन सी गतिविधियों का? राजनीतिक गतिविधियों का। तो राजनीतिक गतिविधियों का अगर कोई अध्ययन करता है तो वो राजनीतिक सिद्धांत ही करता है, प्रत्येक स्तर पर उसका अध्ययन करता है, प्रत्येक तथ्य का वो अध्ययन करता है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पॉइंट नंबर सिक्स है राजनीतिक सिद्धांत आधुनिक राजनीतिक मुद्दों, वर्तमान के जो राजनीतिक मुद्दे हैं जैसे कर्तव्य पालन, मूल मानवीय अधिकार मतलब मूल अधिकार, नारीवाद, महिला सशक्तिकरण की बात हो रही है, उप आश्रित अध्ययन या उपाश्रित अध्ययन, पर्यावरण का अध्ययन, विकास से संबंधित समस्याओं का अध्ययन, ये सब कौन? राजनीतिक सिद्धांत। ठीक है ना। तो राजनीतिक सिद्धांत प्रत्येक वर्तमान के प्रत्येक राजनीतिक मुद्दों का भी अध्ययन करता है।
और वर्तमान के राजनीतिक मुद्दे कौन कौन से, जैसा मैंने अभी बताया, कर्तव्य पालन, मूल अधिकार, नारीवाद, उपाश्रित अध्ययन, पर्यावरण का अध्ययन या विकास से संबंधित जो भी समस्या है, जो भी क्षेत्र है, जो भी पहलू है, जो पक्ष है, जो तथ्य है, उन सबका अध्ययन राजनीतिक सिद्धांत का ही कार्य है। क्लियर। इसके बाद में नेक्स्ट है, राजनीतिक सिद्धांत गैर राजनीतिक तथ्यों का भी अध्ययन करता है आवश्यकता पड़ने पर। राजनीतिक सिद्धांत पहले तो अध्ययन करता है राजनीतिक पहलुओं का, लेकिन अगर आवश्यकता उसको लगती है, अगर वो समाज को समझना चाहता है, राजनीतिक परिस्थितियों को समझना चाहता है और उसके लिए आवश्यकता पड़ती है कि गैर राजनीतिक तथ्यों का अध्ययन करने की, तो वो उसका भी अध्ययन करता है, उसका भी विश्लेषण करेगा और उसके बाद में उसकी समीक्षा करेगा, जिससे कि एक फाइनल डेटा वो अपने पास ले सके, जिसके आधार पर कोई निष्कर्ष दे सके। अतः राजनीतिक सिद्धांत का कार्यक्षेत्र उसके अवयवों तक ही सीमित नहीं है, मतलब कि राजनीति तक ही सीमित नहीं है, बल्कि बल्कि उन सभी विषयों को भी समाहित करता है जिनका राजनीति पर प्रभाव पड़ता है, जिनका राजनीति पर प्रभाव पड़ता है या जो राजनीति से प्रभावित होते हैं। ध्यान दीजिएगा क्या कहने यहां पर, गैर राजनीतिक तथ्य, जैसा मैंने प्रारंभ से बताते आ रहा हूं, समाज वाला तथ्य, तो समाज तो राजनीति नहीं है ना, लेकिन राजनीति से समाज प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होता है और समाज से राजनीति प्रभावित होती है, है ना। इसीलिए राजनीतिक सिद्धांत समाज का भी अध्ययन करता है। उसी प्रकार से आर्थिक व्यवस्था, राष्ट्र की राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था का अध्ययन भी राजनीतिक सिद्धांत करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि आर्थिक स्थिति से भी तो राजनीति प्रभावित होती है और राजनीतिक परिस्थितियों के कारण या राजनीतिक सिद्धांतों के कारण अर्थव्यवस्था भी तो प्रभावित होती है ना, तो उनका अध्ययन भी करेगा। समझ पा रहे? तो राजनीति से जो जो प्रभावित होते हैं ना, उन सबका अध्ययन राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत किया जाता है। क्लियर है? इसी के साथ दोस्तों हमारा आज का सेशन होता है कंप्लीट। जैसा कि मैंने आपको बताया था चार टर्मों पर हम बात करेंगे, सो चार टर्मों पर क्लियर हो चुका है। दोस्तों पहला सेशन था, इसलिए बताइएगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा सेशन कंप्लीट समझ आया आप लोगों के लिए, कंप्लीट समझ आया? देखिए समझ नहीं आ रहा हो ना तो बिल्कुल निसंकोच होकर के मुझे बता सकते हो कमेंट के माध्यम से, डायरेक्ट मत बताइए, कमेंट करके बता दीजिए कि सर समझ नहीं आया और आसान करके पढ़ाइए, मैं इसको और व्यवहारिक बनाने का प्रयास और आसान कर दूंगा। थोड़ा सा यार एडवांस बनना पड़ेगा, क्योंकि राजनीति विज्ञान में जो Political Theory वाला जो सेशन है ना, ये जो सब्जेक्ट है आपका, उसको उसकी भाषा में समझोगे ना तो ये शब्दावलियां आपको आगे परेशान नहीं करेगी। हाँ मैं इतना जरूर बोल दूं कि प्रारंभ में चार पांच लेक्चरों में मात्र आपको अगर दिक्कत आ रही होगी तो अभी चार पांच लेक्चरों में मात्र समस्याएं आएंगी, लेकिन जैसे जैसे आप ये सेशन अटेंड करते जाएंगे वैसे वैसे राजनीतिक सिद्धांत की जो टर्मिनोलॉजी है, जो शब्दावली है ना, उनसे आप परिचित हो जाएंगे। और इन शब्दावलियों से एक बार परिचित हो गए ना तो आपको ये सब्जेक्ट आखिरी तक परेशान नहीं करेगा, बहुत आसानी से निकलेगा ये सब्जेक्ट।
है ना। इसलिए बोल रहा हूं, फिर भी अगर बताइएगा मुझे, अगर कहीं डिफिकल्टीज आ रही हो, समझ नहीं आ रहा हो, कोई समस्या आ रही हो ना, तो बिल्कुल बताइए मुझे, मैं उसको और आसान करके और प्रोवाइड करने का प्रयास करूंगा, ठीक है ना। चलिए मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट सेशन में, और जो अगला सेशन होगा हमारा कल जो होगा फिक्स इसी टाइम पर आठ बजे ही, उसमें हम बात करेंगे राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति और महत्व पर, है ना। और प्रकृति और महत्व को भी तीन बिंदुओं के आधार पर देखेंगे हम। राजनीतिक कुछ प्रारंभिक तत्व देखेंगे इसके महत्व के, उसके ऐतिहासिक संदर्भ में इसका महत्व देखेंगे, और वैज्ञानिकता के आधार पर इसका महत्व देखेंगे, ठीक है ना। तो प्रकृति और महत्व को एक साथ पढ़ेंगे हम लोग। छोटा सा सेशन होगा कल का भी, ज्यादा लेंदी नहीं होगा, ठीक है। और जो नए स्टूडेंट है उन सबको अच्छे से पता है, व्हाट्सएप फैसिलिटी आप लोगों को दे रखी है मैंने, ग्रुप बना दिया गया है, बीए फर्स्ट का अलग है, सेकंड का अलग और थर्ड ईयर का अलग अलग है। डिस्क्रिप्शन में ग्रुप की लिंक है, डिस्क्रिप्शन से लिंक नहीं ले पा रहे हैं आप लोग या बाई चांस नहीं डाली गई है तो ये नंबर आपको डिस्प्ले हो रहा है, व्हाट्सअप नंबर, इस पर रिक्वेस्ट सेंड कीजिए, अपना नाम लिख करके, क्लास का नाम लिख करके, है ना, और अपने स्टेट या यूनिवर्सिटी का नाम लिख करके आप रिक्वेस्ट सेंड कीजिए, आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप में आपको ऐड होना ही होना है, याद रखिएगा। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक क्या है, सिंपल सा आप टेलीग्राम पे जाइएगा, LODHAJI CLASSES नाम डालिए, हमारे क्लास का लोगो आपके सामने जाएगा, उस जो जहां पर लोगो है उस पर क्लिक करेंगे आप लोग तो वहां पर आप ग्रुप में ऐड हो जाएंगे, ज्वाइन का बटन दिख जाएगा, ज्वाइन कीजिए, ग्रुप में ऐड हो जाओगे। और फिर से बता रहा हूं मैं आप लोगों के लिए, टोटल जितने भी लेक्चर हो या नोट्स हो, सब कुछ यहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट है, चाहे आप Whatsup group में ज्वाइन हो या आप टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो, सब कुछ निःशुल्क है, सब कुछ फ्री है, कोई किसी भी बात का किसी भी प्रकार का कोई चार्जेस नहीं है, ठीक है ना। ना अभी है और ना आगे होगा, मत टेंशन लीजिए। ऐसा नहीं है कि हमने अभी शुरू कर दिया और आगे चल के बोलेंगे कि अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो फलाना डैम का जो भी है, तो ऐसा कुछ नहीं होगा, डोंट वरी। जैसा मैं आज आज बोल रहा हूं, सेशन फ्री है तो फ्री है, ठीक है ना। चलिए मिलेंगे अगले सेशन दोस्तों, मिलेंगे अगले सेशन में। और दोस्तों यार जो मॉर्निंग में जितने भी सेशन होते हैं ना, तीन क्लास होती है, तो कंटिन्यू देखा करें उनको भी, है ना, कंटिन्यू देखा करें, ताकि उसमें थोड़ा सा जब संख्या बनी रहती है स्टूडेंट्स की, बाद में देखते हो ना तो उस समय टाइम पर देख लीजिए ना यार, थोड़ा सा मुझे भी लगेगा कि हाँ मैक्सिमम स्टूडेंट जुड़ रहे हैं, तो मैं क्या सेशन कंटिन्यू करने के लिए मजबूर हो जाऊंगा यार आप लोगों के लिए। चलिए मिलेंगे अगले सेशन दोस्तों, thank you, thank you so much, धन्यवाद।